वहीं लोगसभा चुनाओं में NDA की जीत के बाद नरेंद्र मोधी आठ जून को लगातार तीसरी बार प्रधान मंत्री पद की श्यपत ले सकते हैं। सुत्रों की माने तो इस समारों के लिए भारत के पडोसी देशों के लीडर्स को नियोता भेजा जाएगा। इनमें श्री लंका के राष्ट्रोपती रानिल विक्रम सिंगे, बांगलादेश की प्रधान मंत्री शेख हसीना, नेपाल के पीम प्रचंड समेथ, मौरिश रस और भूटान की नेता भी शामिल होंगे। रिपोर्ट्स के मुताबिक राष्ट्रोपती विक्रम सिंगे ने बुधवार को फोन करके पीम मोदी को चुनाव जीतने पर बधाई दी थी। इसी दोरान कॉल कर मोदी ने उन्हें शपत ग्रहन में शामिल होने का न्योता दिया। इसे विक्रम सिंगे ने स्विकार भी कर लिया। वहीं बांगलादेश के पीम के साथ भी फोन पर बाचित के दोरान मोदी ने उन्हें समारो काम अंतरन भी दिया है।